दीदी को सुना था, क्रांति दीदी को।
क्या बात है,
तो जब मैंने दीदी को सुना, तो हमने कहा दादा इस पे कुछ लिखना चाहिए।
हाँ,
हाँ जरूरी, लिखा पढ़ी जरूरी है।
तो आइए, हालांकि दीदी से अच्छा हम नहीं गा पाएंगे लेकिन प्रयास करेंगे।
क्या बात है,
हाँ प्रयास है तो तुम अच्छा करती हो, बहुत सही।
सुनेगा दीदी, सुनेगा।
हाँ हाँ
ओ दीदी सुनेगा। एक गीत आया था कभी
कैसे,
कि यूं तो हसीनों के,
लगा बेटा,
क्या बात है, वाह, ये
क्या बात।
यूं तो हसीनों के महाजमीनों के होते हैं रोज नजारे, पर उन्हें देख के जब तुम्हें देखा तुम लगे और भी प्यारे। तो के बाहों में ले लूं ऐसी तमन्ना, बाहों में ले लूं ऐसी तमन्ना, एक नहीं सौ बार हुई। कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई। रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई।
रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई। रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई।
ये गीत हमने आपके मुंह से सुना था, तो हमने कहा दादा हमको बड़ा अच्छा लगा, इसको लिखिए। तो देखिए दादा ने लिखा है, पंक्तियां पढ़ रही हूं। जिस समय सुलोचना सती अपने पति मेघनाथ का शीश श्री राम जी के पास लेकर के आई, सुलोचना सिर लेकर के आई अपने सासू माँ के पास।
पहले पूछे कि कैसे मर गए।
और ये परम सम्मानीय भैया हमारे श्रीकांत पांडे जी, आपकी ओर से 51 पद मुद्राएं हैं, धन्यवाद है। शीश भगवान श्री राम जी से लेकर के आई तो सासू मंदोदरी ने कहा, माँ क्या मेरे सतीत्व में कोई कमी रह गई थी जो मैं हार गई?
क्या? हाँ हाँ
तब उसकी सास मंदोदरी ने कहा, बेटी सुनो, तुम हारी क्यों?
हाँ,
कि हार के जीत गई तू बेटी,
क्या बात है?
हार के जीत गई तू बेटी, और जीत के भी वो हार गई। कौन? उर्मिला।
हाँ
क्या हार के जीत गई तू बेटी, और जीत के भी वो हार गई।
हाँ,
क्या सत्य सिंधु में ऐसी डूबी, सत्य सिंधु में ऐसी डूबी, डूब के भव से पार गई।
क्या बात है?
हार के जीत गई तू बेटी, ओ जीत के भी वो हार।
हार के जीत गई तो बेटी और जीत के हार गई, हार के जीत गई तो बेटी और
मंदोदरी ने कहा, तू तो अपने सतीत्व के सागर में ऐसी डूबी कि इस भव सागर से पार जा रही है। वास्तविकता तो ये है कि प्रथम गलती शूर्पणखा ने की, उन वनवासियों के पास जाना, फिर सीता हरण और फिर हनुमान और अंगद को समझाने पर, हनुमान और अंगद के समझाने के बावजूद भी युद्ध करना।
क्या बात है?
तो सुन, पहले तो गलती की,
क्या बात है?
पहले तो गलती की, गलती पे गलती की, गलती का फिर सिलसिला है। ज्वाला जो जलती है करनी तब फलती है, करनी का फल ये मिला है। क्या कुछ कुसंग है जो, कुछ कुबुद्धि है जो हम सब की मति मार गई। तो हार के जीत गई तू बेटी, जीत के भी वो हार गई।
हार के जीत गई तू बेटी, और जीत के हार गई। हार के जीत गई तू बेटी, और जीत के हार गई।
पुनः सासू मंदोदरी ने कहा कि तेरे सतीत्व में कोई कमी नहीं थी, लेकिन सुन, उधर उधर अयोध्या में दो दो सतियों का बल लड़ रहा था। तू तो नवेली है,
क्या बात है? जय हो।
तू तो नवेली है, पी की सहेली है, उर से सदा और मिला है। अरे तेरे पिया से और तेरा हृदय तो हमेशा मिला है, लेकिन उधर उर्मिला को देखो।
क्या बात है?
तू तो नवेली है, पी की सहेली है, और से सदा और मिला है। एक तो बिलखती है, दूजी पथ लखती है, अवध भवन में उर्मिला है। एक तो बिलखती है, दूजी पथ यानी रास्ता देख रही है मेरे स्वामी कब आएंगे, और एक उधर लंका में अश्रु बहा रही है लगातार। तो दो दो सतियों का बल लड़ रहा था, इसलिए तू तो नवेली है, पी की सहेली है, और से सदा और मिला है।
क्या बात है?
एक तो बिलखती है, दूजी पथ लखती है, अवध भवन में उर्मिला है। एक क्रंदन गया कारुणिक उस परमात्मा के पास, एक क्रंदन गया कारुणिक, दूजी की मनुहार गई। हार के जीत गई तू बेटी, जीत के भी वो हार गई।
हार के जीत गई तो बेटी, जीत के भी तो हार गई। हार के जीत गई तो बेटी, जीत के भी तो हार गई।
और एक बार पुनः मुन्ना ड्राइवर जी की ओर से 21 पत्र मुद्राएं सादर समर्पित हैं सुंदर से कीर्तन पर। मुन्ना ड्राइवर और रवि जी आपकी ओर से 21 पत्र मुद्राएं।
और ये परम सम्मानीय भैया हमारे हरिओम द्विवेदी जी, आपकी ओर से ये 11, माफ कीजिएगा, 101 पद मुद्राएं मेरे लिए हैं और 101 पद मुद्राएं दादा के लिए हैं। और आप बहुत अच्छे कीर्तनकार हैं, ये पुरस्कार आपकी ओर से आया है। और हमारी जवाबी हो चुकी है, याद आया। और ये 101 पद मुद्राएं एक बार फिर से हमारे चाचा श्री यादव जी, लेखपाल चाचा जी, आपकी ओर से 100 पद मुद्राएं हैं, धन्यवाद है।
और क्या,
और 51 पद मुद्राएं एक बार फिर से प्रोत्साहन के लिए परम सम्मानीय हमारे भैया श्री उमालाल यादव जी, नगर अध्यक्ष, 100 पद मुद्राएं आपकी ओर से हैं, हृदय से नमन है भैया को। और ये 51 पद मुद्राएं हमारे आदित्य भैया, जो कि प्रारंभ हुआ था कार्यक्रम तब से और अभी तक प्रोत्साहन के रूप में आपने 51 पद मुद्राएं हैं दी हैं, मैं हृदय से नमन कर रही हूँ, धन्यवाद है। और 51 पद मुद्राएं परम सम्मानी भैया भानु निर्मल जी रचनाकार और ज्ञान गुरु परम सम्मानी भैया हमारे महेंद्र सिंह अटल जी और महागुरु परम सम्माननीय स्वर्गीय दादा श्री हरिकिशन जी कानपुर, अटल निर्मल संकीर्तन पार्टी बंगरा जालौन उत्तर प्रदेश, आपकी ओर से 51 पद मुद्राएं हैं। हृदय से नमन है, आशीर्वाद की कामना है। और ये महेंद्र सिंह अटल जी, अटल निर्मल संकीर्तन पार्टी बंगरा जालौन उत्तर प्रदेश, ज्ञान गुरु परम सम्मानीय दादा श्री हरिकिशन दादाजी, आपकी ओर से 101 पद मुद्राएं हैं, हृदय से नमन है।
और ये आदरणीय सम्माननीय भैया मनोज जी, आपकी ओर से 11 पत्र मुद्राएं सादर समर्पित हैं।
और देखिए अंतिम बात, फिर मंदोदरी ने कहा अरे तुझसे महान कौन हो सकता है, शत्रुओं की सभा से तू अपने पति का सिर ले आई।
क्या?
इसका मतलब तूने शत्रुओं के हृदय को भी जीत लिया, और इससे बड़ा और उपहार क्या हो सकता था। तो देखिए हुआ क्या,
क्या?
गुण में गुणागर की,
क्या बात है?
जय हो।
गुण में गुणागर की, वनवासी नागर की, जा पहुंची मौन सभा में, नैनों की गागर में या विभा सागर में, भर दी है ज्योति प्रभा में। तो जीत लिया रघु राज कमल को, जीत लिया रघु राज कमल को, लेकर के उपहार गई। अरे तुझसे बड़ा कौन है, तू आंसुओं का उपहार लेकर के गई। क्या जीत लिया रघु राज कमल को, लेकर के उपहार गई। हार के जीत गई तू बेटी, जीत के भी वो हार गई।
हार के जीत गई तो बेटी, जीत के भी वो हार गई। हार के जीत गई तो बेटी, जीत के भी वो हार गई।
और एक बार पुनः।
मेरी मोहब्बत चाहे कहो इसे मेरी मोहब्बत, चाहे हंसी में उड़ा दो, ये क्या हुआ मुझे मुझको खबर नहीं, ये क्या हुआ मुझे मुझको खबर नहीं, हो सके तुम ही बता दो। तुमने कदम जो रखा जमीन पर, तुमने कदम जो रखा जमीन पर, सीने में तकरार हुई। रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुई। तुमने कदम जो रखा जमीन पर, तुमने कदम जो रखा जमीन पर, सीने में झनकार हुई। रात कली एक ख्वाब में आई और गले का हार हुए। गीत आप लोगों ने सुना है, गीत को नहीं दोहराऊंगी। आदरणीय ज्योति कमल जी, आइए अपनी ओर से जो जवाब दे रही हूं सुनिएगा। हुआ क्या, रावण कहने लगा प्रभु श्री राम से, जैसे ही मरना स्थिति में ही तो कहने लगा, लख करके आनंद
अंतिम दर्शन कर रहा है रावण भगवान श्री राम का, और देखिए फिर भी तन कर बात कर रहा है। उसको भय नहीं है कि मेरी मृत्यु अगले क्षण है, पल प्रतिपल मृत्यु के साथ है, लेकिन उसको भय नहीं है। कहने लगा
क्या?
लख करके आनंद हंसता दसानन, सुनिए प्रभु ये वाणी, वाणी सुन कर ऐसी रघुवर उनके हृदय समानी। ऐसी वाणी रावण ने बोली कि प्रभु श्री राम भी उसके सामने निरंतर हो गए। सत्य की जग में आपकी जग में, जो सत्य की डगर है, सत्य की जग में आपकी जग में माना जय जयकार हुई। हार के स्वामी जीत गया मैं। वो रावण कहने लगा कि हार के स्वामी जीत मेरी हुई, जीत के प्रभु आपकी हार हुई। कहने लगा वो रावण, हार के स्वामी जीत है मेरी, जीत के आपकी हार हुई। आप सोच रहे हैं मैं जीत गया, लेकिन नाथ मेरी हार के भी जीत हो गई। एक बंद और सुनिएगा। अब रावण ने अंतिम तर्क दिया, और वो तर्क क्या रहा? तर्क दिया, कहने लगे, आए राम आप विवश हो गए, मेरे जीते जी आप लंका नहीं आ पाए, लेकिन राम मेरी किस्मत तो देखिए, मेरा पुरुषार्थ तो देखिए कि आपके जीते जी मैं वहां जा रहा हूं, आपके धाम जा रहा हूं।
शाबाश,
कहने लगे,
बहुत अच्छा।
जीते जी अपने हुए सच न सपने। सुनील भैया, सुनील भैया सुनिएगा। जीते जी अपने हुए सच न सपने, नगरी में आने ना दिया।
नहीं आने दिया। मेरे जीते जी राम मेरे भवन में नहीं आ पाए, मेरी लंका में नहीं आए। जीते जी अपने हुए सच न सपने, नगरी में आने ना दिया ना। ऐसा किया है जब तक जिया है, ये दबदबा रहा। ऐसा किया है जब तक जिया है, सिया ले जाने दिया ना। जीत तुम्हारे हम हैं सिधारे, आप यही है, लेकिन मैं आपके वास में जा रहा हूं, वैकुंठ में जा रहा हूं। जीते तुम्हारे हम हैं सिधारे, बात मेरी दमदार हुई। और आदरणीय ज्योति जी, आपने दादा राजकमल जी का नाम लगाया है तो प्रयास कर रही हूं। देखे किसके टक ऐसे है नटखट, वो प्रभु की जो सुंदर सी छवि को देखा तो कहना पड़ा।
क्या बात है नटखट।
देख के एक टक, देख के एक टक ऐसे है नटखट, बात बड़ी हकदार हुई। हार के स्वामी जीत है मेरी, जीत के आपकी हार हुई। हार के स्वामी जीत है मेरी, जीत के आपकी हार हुई। प्रेम से बोल दे सच्चे दरबार की। अरे सम्मानीय बड़े भैया, भैया श्री मुन्ना यादव जी, ड्राइवर मुन्ना।